सालों तक मेरा परिचय इसी तौर पर दिया जाता रहा। अच्छा वो जो चार बेटियों में सबसे बड़ी है, अच्छा वो जिनके घर में लड़का नहीं है। हमारी चिंता हमसे ज़्यादा समाज को थी। बड़ी बेटी के तौर पे सबको उम्मीद थी कि मैं इंजीनियर बनूं, लेकिन क्या हुआ कि प्लस टू करते करते मुझे ये एहसास हो गया कि मैं इंजीनियरिंग मेरे बस की नहीं है, मुझे अपने पिता को फेल होते नहीं देखना था। तो इतने सारी चीज़ों के बाद जब 25-26 की उम्र में मेरी शादी हुई तो मुझे लग रहा था जैसे मेरी पूरी एक्सपायरी डेट निकल गई है। मेरा नाम Shilpi Jha है। मैंने अपने करियर की शुरुआत बतौर टीवी पत्रकार की थी, लेकिन इन दिनों मैं प्रोफेसर हूँ टीवी Journalism और मीडिया रिसर्च की bennet university में। ये मेरी कहानी है एक छोटे से शहर Darbhanga से शुरू कर एक पत्रकार, एक ब्लॉगर, एक लेखक, एक प्रोफेसर, एक माँ और एक पत्नी बनने तक की। मेरा जन्म सत्तर के दशक के आखिरी सालों में बिहार के Darbhanga नाम के शहर में हुआ और मैं चार बहनों में सबसे बड़ी थी। ये बात यहाँ इसलिए ज़रूरी है क्योंकि सालों तक मेरा परिचय इसी तौर पर दिया जाता रहा। अच्छा वो जो चार बेटियों में सबसे बड़ी है, अच्छा वो जिनके घर में लड़का नहीं है, अच्छा वो जिनके माँ बाप उनकी परवरिश लड़कों जैसा कर रहे हैं, जबकि इनमें से कुछ भी सही नहीं था। हमारी परवरिश बहुत सावधानी से, बहुत उत्साह से की गई, लेकिन लड़कियों की तरह की गई, क्योंकि मेरे पिता ये मानते थे कि बेटियों को बेटा बनाकर पाला जाना कोई बहुत गर्व की बात नहीं है, उनको वैसा ही पाला जाना चाहिए जैसी वो है। तो हम बिल्कुल वैसे ही पाले गए, लेकिन हमारी चिंता हमसे ज़्यादा समाज को थी और इसलिए हमारी लड़ाई हमसे ज़्यादा हमारे माता-पिता की लड़ाई बन के रह गई, क्योंकि हर चीज़ पर दुनिया की नज़र होती थी। उम्र कितनी हो गई, परिवार में आमदनी कितनी है, परिवार लड़कियों को दहेज देने के लायक बचा रहा है या नहीं बचा रहा है, कोई नई चीज़ खरीदी जाए, घर में एक चम्मच भी नया आ जाए, एक छोटी सी भी एक एक कपड़ा नया आ जाए तो लोग नसीहतें दिया देना शुरू कर देते थे कि अच्छा ये बचा लो, ये लड़कियों के दहेज देने के काम आएगा। हर हर चीज़ शादी से जोड़ दी जाती थी। ज़्यादा पढ़ लो अच्छा लड़का मिल जाएगा, अच्छा नहीं पढ़ रही है इसकी शादी करा दो, अच्छा इसने ये साइंस छोड़ दिया कॉलेज में, अब तो ये कुछ नहीं करेगी क्योंकि डॉक्टर बन नहीं सकती, इंजीनियर बन नहीं सकती, अब इसके लिए लड़का ढूंढना शुरू कर दो। तो एक तरह से पूरे समाज ने वो वाली जिम्मेदारी लेके रखी हुई थी। बहुत सारे करियर, खासकर वो करियर जिसमें मैंने अपना अपनी ज़िंदगी शुरू की, तब तक उनका नामो निशान नहीं था। मैं पढ़ने में अबव एवरेज थी, बोलने में बहुत अच्छी थी, बहुत सारे डिबेट कॉम्पिटिशन्स में प्राइज़ लेके आती थी और लोग कहते थे इसमें क्या, बोलने का करियर क्या होता है। जब मैंने अपना स्कूल ख़त्म किया, प्लस टू बड़ा डिफ़िकल्ट टाइम था क्योंकि मुझे पापा इंजीनियर थे तो जाहिर है बड़ी बेटी के तौर पे सबको उम्मीद थी कि मैं इंजीनियर बनूं, मैथ्स में अच्छी थी। लेकिन क्या हुआ कि प्लस टू करते करते मुझे ये एहसास हो गया कि मैं इंजीनियरिंग मेरे बस की नहीं है, मुझे मज़ा नहीं आ रहा। लिटरेचर में बहुत ज़्यादा रुचि थी, पब्लिक स्पीकिंग में बहुत ज़्यादा रुचि हुआ करती थी, तो आ, उस वक्त कहीं ना कहीं मेरी फैमिली को भी एहसास हो गया, तो फिर तय हुआ कि अब मुझे ह्यूमैनिटीज़ लेके आगे पढ़ना है। मैं अपने शहर से थोड़ा दूर पटना भेजी गई पढ़ने के लिए। उन दिनों वो भी बड़ी बात होती थी, खासकर आर्ट्स पढ़ाने के लिए अगर आप अपनी बेटी को अपने शहर से दूर भेज रहे हैं और वो प्राइवेट हॉस्टल में रह के पढ़ रही है, तो वो माँ बाप के ऊपर बहुत बड़ा ये माना जाता था कि वो बहुत बड़ा कदम उठा रहे हैं, बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं। तो आ, उस वक्त मैंने इकोनॉमिक्स पढ़ना शुरू किया और मुझे याद है उस समय पापा ने मुझसे कहा था कि तुम अपने सपनों के पीछे जाओ, आज से तुम्हारी सारी असफलताएं मेरी और तुम्हारी सारी सफलताएं तुम्हारी। ये इतनी बड़ी बात थी, ये इतना बड़ा डर था कि आपको अपने पिता को फेल होते नहीं देखना है। एक बेटी के तौर पे मैं शायद अपना फेलियर कहीं ना कहीं हज़म कर लेती, लेकिन मुझे अपने पिता को फेल होते नहीं देखना था। फिर मैं Journalism करने के लिए दिल्ली आई, मेरिट पे मैंने आईआईएमसी में एडमिशन लिया। उसके बाद मैंने मुझे इंटर्नशिप मिली, बड़े सारे बच्चों को हमको इंटर्नशिप मिली थी। Aaj Tak चैनल उन दिनों लॉन्च होने वाला था, वहाँ पे इंटर्नशिप मिली और पंद्रह सोलह बच्चों के बैच में मैं इकलौती थी जिसकी इंटर्नशिप को नौकरी में कन्वर्ट कर दिया गया और वहाँ से मेरी ज़िंदगी की नई शुरुआत हुई। मैं दिल्ली में रहती थी, मैंने मेरी छोटी बहनें पढ़ रही थी, पापा ज़ाहिर है स्ट्रगल कर रहे थे क्योंकि मेरे बाद उनको और भी बेटियों को बनाना था और वो उसी मेहनत से, उसी उत्साह से वहाँ पे कर रहे थे। उसके बाद एक नया तरह का प्रेशर टैक्टिक शुरू हुआ। आ, मुझे याद है मैं जब 16 या 17 साल की थी और कज़न की शादी थी और वहाँ से कहीं मेरे लिए रिश्ता आया था और लोगों ने कहा अच्छा देखने में अच्छी है, रिश्ता आया शादी कर लो। और तब मेरी मदर ने कहा था कि जिस दिन इसकी काबिलियत को देख के रिश्ते आएंगे उस दिन आप लोग मुझसे बात करना। तो इस तरह की छोटी छोटी जो चीज़ें थी वो धीरे धीरे आपका उत्साह बढ़ाती रहती है। तो जब मैंने नौकरी शुरू की, मैंने पापा से कहा कि अब मैं इतनी अब कम से कम इतनी लायक हो गई हूँ कि मैं अपनी बहनों की जिम्मेदारियाँ लेना शुरू करूँ। तो मेरी सबसे छोटी सिस्टर मेरे साथ आके पढ़ रही थी, हम एक रेंटेड अकोमोडेशन में रहते थे, वो यूनिवर्सिटी जाती थी, मैं काम पे जाती थी। और तब वो नया एक टैक्टिक शुरू हुआ कि अच्छा अब तो ये बेटी की शादी नहीं करने देंगे क्योंकि अब तो बेटी इनका घर चला रही है, अब अगर ये शादी करके चली गई तो ये तब इनके खर्चे पूरे नहीं पड़ेंगे। तो वो सारी चीज़ें शुरू हुई। But then my father took a stand and he said that nothing doing, जब तक ये अपने करियर में सेटल नहीं हो जाती है तब तक अब हम इसके ऊपर कोई प्रेशर नहीं डालेंगे। तो इतने सारी चीज़ों के बाद जब पच्चीस छब्बीस की उम्र में मेरी शादी हुई तो मुझे लग रहा था जैसे मेरी पूरी एक्सपायरी डेट निकल गई है। फिर सोसाइटी आपसे कहती है कि अच्छा अब शादी हो गई, पता नहीं टिकेगी कि नहीं क्योंकि लड़की तो मीडिया में काम करती है। अच्छा शादी हो गई, अब तो इनके यहाँ अब बच्चों बच्चों की तो ये बात करेंगे नहीं क्योंकि लड़की टीवी पे आती है। तो वो सारे प्रेशर बनने लगे। शादी के बाद मुझे America जाना पड़ा, मेरे हस्बैंड का ट्रांसफ़र हो गया था वहाँ, मैंने नौकरी के लिए अप्लाई किया।
अपने देश के बाहर राजनीति और पत्रकारिता दो चीज़ें होती हैं जो मुश्किल होती हैं शुरू कर पाना नए सिरे से, क्योंकि नौकरियां उतनी अपॉर्चुनिटी आपके पास नहीं होती है। Voice Of America की हिंदी सर्विस में एक पोस्ट निकली थी, मैंने उसके लिए अप्लाई किया और अप्लाई करते ही मुझे पता चला कि मैं न केवल प्रेग्नेंट हूँ बल्कि ट्विंस के साथ प्रेग्नेंट हूँ। और चूँकि सरकारी नौकरी थी, थोड़ा लंबा टाइम लगता है प्रोसेस होने में, जब तक आ, ये नौकरी मुझे मिली और मेरा ज्वाइनिंग लेटर मेरे हाथ में आया, तब तक जो पहला पहली मुझे कॉल आई, मेरे बच्चे दो हफ्ते के थे, हम हॉस्पिटल से आए आए थे। और जब मुझे ज्वाइन करना था मेरे बच्चे तीन महीने के थे। वापस से आपके ऊपर वही सवाल आया कि अब तो सारी नौकरी, सारा करियर ये बच्चे हैं, अब आपको इनके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। उस नौकरी को ज्वाइन करने का मतलब था कि हम जिस शहर में रह रहे थे वहाँ से 1500 किलोमीटर दूर हमको वॉशिंगटन में आके, जो राजधानी थी, जहाँ हेडक्वार्टर था Voice Of America का, वहाँ पे आके आपको शिफ्ट करना था। मैं वहाँ तक, और उस वक्त मेरे पति ने ये स्टैंड लिया कि चाहे जो भी हो जाए, ये अपॉर्चुनिटी मिली है, मैं आगे आऊँगा और मैं बच्चों की देखभाल करूँगा और ये नौकरी करेगी। मुझे याद है मुझे शूट के लिए दूसरे शहरों में बहुत ज़्यादा जाना पड़ता था, मैं बच्चों को छोड़ के जाती थी, मैं एक ब्रेस्ट पंप साथ में लेके जाती थी, जहाँ कहीं भी मुझे आ, कमरा मिलता था वहाँ पे मैं दूध पंप करती थी ताकि शाम को आके बच्चों को पिला सकूँ। एक बार एक लंबी कहानी है, जब बॉस्टन एयरपोर्ट पे मेरी लड़ाई हो गई थी, क्योंकि उसी दिनों उन दिनों ग्लासगो में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था और तब एयरप्लेन में लिक्विड ले जाना मना हो गया था और दूध भी आप नहीं ले जा सकते थे अगर बच्चा आपके साथ ना हो। और मैं दिन भर का शूट करके शाम को अपना ब्रेस्ट पंप वो बॉटल्स भर के लेके जा रही थी, उन्होंने कहा था कि इसको आप आपको हम ले नहीं जाने देंगे। खैर वहाँ पे भी एक महिला पुलिस ऑफिसर थी जो आई, जिन्होंने मेरी मदद की। तो इस तरह की बड़ी सारी चुनौतियाँ आई। बच्चे धीरे धीरे बड़े होते रहे, मैं हिंदुस्तान वापस आई और यहाँ आके मुझे एहसास हुआ कि आ, जो जो इस जिस इक्वालिटी की आप बात करते हैं वो अभी भी इस समाज में यहाँ पर उस तरीके से नहीं आया है। तो वही हस्बैंड जो वहाँ पे बराबरी की ज़िम्मेदारी बल्कि ज़्यादा की ज़िम्मेदारी ले रहे थे फैमिली की, यहाँ आकर के कुछ वर्किंग कंडीशंस इस तरह की थी, कुछ समाज की संरचना इस तरह की थी कि आ, वो उस तरह से आ, उनका पार्टिसिपेशन अब नहीं हो पाया। एक छोटा सा किस्सा यहाँ ये है कि जब मैं भारत वापस लौट के आई, और लौट के आने के पीछे एक बड़ी वजह ये थी कि मेरे फादर तभी भी स्ट्रगल कर रहे थे मेरी छोटी बहनों के साथ, उनके करियर, उनकी नौकरी और वो उनकी शादियाँ, वो तभी भी बहुत बड़ा इशू थी और मुझे लगा उनको मेरे सपोर्ट की ज़रूरत है। अद्भुत बात यह है कि समाज में जब बेटा कुछ करके देता है माँ बाप को तो उसका ढिंढोरा पीटा जाता है। हमारे बेटे ने हमको गाड़ी खरीद के दिया, अब हम एकदम इसको शान से मोहल्ले की जो कीचड़ भरी सड़कें सड़कें हैं उस पर दौड़ाएंगे। लेकिन बेटी अगर वही सारी चीज़ें करे तो वो माँ बाप के लिए बहुत शर्म का मुद्दा बना दी जाती है। तो ये अजीब सी संरचना है, ये बहुत बड़ी आयरनी है। जब हम भारत वापस लौटे, मेरी सिस्टर्स नौकरी कर रही थी, तो ये बड़ा नेचुरल सा सी चीज़ थी कि हम यहाँ रह रहे थे, वो हमारे साथ आके रहें। अगर मेरे पति की कोई बहन होती तो बहुत ही नेचुरल होता कि वो हमारे साथ आके रहें, लेकिन चूँकि वो मेरी बहनें थीं तो सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा इशू हो गया। मुझे कोई दिक्कत नहीं थी, मेरे पत्ना मेरे परिवार को, मेरे पति को कोई उससे इश्यू नहीं था, लेकिन समाज को था। एक बार किसी ने मेरे पापा को कहा था कि बेटियों को पढ़ा लिखा कर आप बड़े पुण्य का काम कर रहे हैं, तो आमतौर पे वो बड़े शांत प्रकृति के थे, वो बहुत नाराज़ हो गए थे। उन्होंने कहा था कि अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा या संस्कार देना हर माँ बाप का फ़र्ज़ होता है, बेटा और बेटी जैसी कोई चीज़ इसमें नहीं आनी चाहिए। कई लड़कियां मेरे पास आती हैं और वो कहती हैं कि आपने जब नौकरी शुरू की तो हमारे पिता ने भी हमको पढ़ने भेजा, जब हम आपको टीवी में देखते थे तो हमारे पापा भी कहते थे कि चलो अब हम इसको भी कहीं भेजते हैं या शादी के बजाय इसको एमबीए करने भेजते हैं या कोई प्रोफेशनल कोर्स करवा देते हैं। उस वक्त अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास हुआ था, उसके पहले इतना सीरियसली कभी नहीं लिया जो हम कर रहे थे, क्योंकि एक धुन था, एक एक धुन में करते चले जा रहे थे। पर उस वक्त ये एहसास हुआ कि कहीं अगर आप चूके तो शायद आपकी वजह से वो जितनी लड़कियां जिनके पिता, जिनका परिवार आपको देख करके कहीं ना कहीं हिम्मत बंधा रहा है, कहीं ना कहीं इंस्पायर हो रहा है, आपके एक ज़रा सा चूकने से कहीं उनकी हिम्मत ना टूट जाए, कहीं उनके लिए जो रास्ता बना है वो वापस से बंद ना हो जाए। और यही चीज़ आपको कोई भी गलत कदम उठाने से भी रोकती है। हमारी अब तक की लाइफ का जो सबसे बड़ा सदमा था, जो सबसे बड़ा दुखद पल था, वो दो साल पहले जब हमने कोविड में अपने पिता को खो दिया। तो जब ये हुआ तो ऐसा लगा कि एक तरह से जीने का पर्पस ख़त्म हो गया है। और तब हमने ये तय किया कि अपने पिता को सच्ची श्रद्धांजलि हम तभी दे सकते हैं जब उनके उस सपने को आगे बढ़ा पाएँ जो उन्होंने हमारे लिए देखा है। तो हर साल Darbhanga शहर से एक ऐसी लड़की को हम चुनते हैं जो प्रतिभाशाली है, लेकिन शायद उसके सपने उस तरीके से पूरे नहीं हो पाए। तो हम एक ऐसी लड़की को हर साल Darbhanga से चुनते हैं और उसके ग्रेजुएशन को पूरी तरह से फंड करते हैं। कोई भी किसी भी उम्र में सपने देख सकता है और किसी भी उम्र में उन सपनों को पूरा कर सकता है। अगर सपने देखने पे कोई बंदिश नहीं है तो लड़का हो या लड़की, किसी के लिए भी सपने पूरा करने पे क्यों रोक लगे। तो लड़कियों, सपने देखो, बहुत सारी सहूलियतें हैं। 20-25 साल पहले जो जो चीज़ें थीं उनके मुकाबले आज दुनिया बहुत बदली है।
बहुत सारी सहूलियतें हैं आपके लिए, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आप बस एक एक कदम आगे बढ़ाइए, सारे रास्ते यूं ही ख़त्म हो जाएंगे और आप जहाँ जाना चाहती हैं वहाँ आप अपने आप पहुँच जाएंगी।
अहाँ सब एकरा सब्सक्राइब करू, लाइक करू और जते से जते मैथिल छथि हुनका बीचमे शेयर करू। और नया नया प्रेरणादायक कहानी, बहुत सारा खिस्सा एतऽ अहाँके सुनऽ लए मिलत, तऽ बस बनल रहू।